रक्षाबंधन व जन्माष्टमी त्योहार पर सोने व चांदी के दामों में लगातार गिरावट का दौर जारी। अभी अभी दो मिनट पहले अचानक सराफा बाजार खुलते ही सोने व चांदी के दामों में आई अब तक की सबसे बड़ी गिरावट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, यदि इस रक्षाबंधन या फिर जन्माष्टमी में आप सोने व चांदी के कुछ आभूषण बनवाना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। आपको बता दें, जब से सरकार ने सोने पर आयात शुल्क की कटौती की है, उसके बाद लगातार सोने व चांदी के दाम कम हो रहे हैं। देखा जाए तो चांदी के दाम अट्ठानबे हजार रुपए जाने के बाद चांदी के भाव आठ महीने के बाद सबसे निचले स्तर पर पहुंच गए हैं। तो यदि आप चांदी खरीदना चाहते हैं, चांदी में निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा मौका है। चलिए जान लेते हैं आज अट्ठारह के रेट, बाईस के रेट और चौबीस के रेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या है। साथ ही आपको बताएंगे आज एक किलो चांदी का ताजा भाव क्या है, वह जानेंगे आज 1 तोला सोने का ताजा भाव क्या है। लेकिन उससे पहले रोजाना सोने व चांदी के ताजा और सही भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना। साथ ही दोस्तों, वीडियो में कमेंट करके ये जरूर बताएं आप वीडियो कहां से देख रहे हैं और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। चलिए पहले जान लेते हैं आज चांदी के क्या भाव हैं। चांदी के दाम आठ महीने के निचले स्तर पर आने के बाद आज एक ग्राम चांदी का भाव अस्सी रुपए छब्बीस पैसे है। आठ ग्राम चांदी का भाव छह सौ बयालीस रुपए दस पैसे है। दस ग्राम चांदी का भाव आठ सौ दो रुपए तिरसठ पैसे है। सौ ग्राम चांदी का भाव आठ हजार छब्बीस रुपए है। वहीं आज एक किलो चांदी का भाव अस्सी हजार दो सौ तिरसठ रुपए है। दोस्तों, आपको बता दें, बजट के पहले चांदी का भाव सत्तानबे हजार रुपए तक गया है। वहीं देखा जाए तो आज एक किलो चांदी का भाव अस्सी हजार दो सौ तिरसठ रुपए है। जानकार बता रहे हैं कि ऑल टाइम हाई रेट से चांदी लगभग सोलह से सत्रह हजार रुपए सस्ती चल रही है। तो यदि आप चांदी खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा मौका है। वहीं यदि आप चांदी में निवेश करना चाहते हैं तो निवेश के लिए भी बहुत शानदार मौका है, क्योंकि आज भी चांदी के दामों में सराफा बाजार खुलते ही बदलाव देखने को मिला है। चलिए अब जान लेते हैं आज अट्ठारह के रेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। उससे पहले जिन भाइयों को चांदी सोना बेचना है उनके बहुत ज्यादा कमेंट आते हैं कि आखिर यदि हमें सोना बेचना है तो कब बेचें। दोस्तों, आपको बता दें, अभी कुछ दिनों तक आपको सोने के दामों में नरमी देखने को मिलेगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि लगातार सोना सस्ता ही होगा। सोने के दामों में बीच-बीच में तेजी भी आएगी। वहीं जानकार बताते हैं कि इस साल के आखिरी महीने में सोने व चांदी के दामों में इस साल की सबसे बड़ी तेजी देखने को मिलेगी। मतलब आने वाले कुछ महीनों बाद सोने के दाम ऑल टाइम हाई रेट को छुएंगे और एक बार फिर से सोने व चांदी की कीमतें इतिहास रचेंगी।
ऐसे में देखा जाए तो आज अट्ठारह कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव छप्पन सौ तैतालीस रुपए है और दस ग्राम सोने का भाव छप्पन हजार चार सौ तीस रुपए है। चलिए अब जान लेते हैं आज बाईस कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। उससे पहले दोस्तों, आयात शुल्क के बाद सोने के दामों में पाँच हजार रुपए से ज्यादा की गिरावट आई है। ऐसे में आप सभी कितना खुश हैं? आपको लगता है सोना सस्ता हुआ है या फिर अभी और होना चाहिए? और होना चाहिए तो कितना होना चाहिए? आप सभी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आप ये ना समझे कि आपके कमेंटों पर किसी की नजर नहीं रहती है। आपको बता दें, आपके कमेंट बहुत बड़े बड़े सराफा व्यापारी भी देखते हैं, क्योंकि उनको भी जानना रहता है आखिर ग्राहक भाई क्या चाहते हैं। चलिए अब जान लेते हैं आज बाईस कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। देखा जाए तो आज सराफा बाजार में सोने की कीमतों में नरमी के साथ खुला है, क्योंकि आज बाईस कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव सड़सठ सौ निन्यानबे रुपए है, आठ ग्राम सोने का भाव चौवन हजार तीन सौ बानबे रुपए है, दस ग्राम सोने का भाव सड़सठ हजार नौ सौ नब्बे रुपए है, सौ ग्राम सोने का भाव छह लाख निन्यानबे हजार नौ सौ रुपए है। चलिए अब जान लेते हैं आज चौबीस कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। आज चौबीस कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव उनहत्तर सौ छाछठ रुपए है, आठ ग्राम सोने का भाव पचपन हजार सात सौ अट्ठाईस रुपए है, दस ग्राम सोने का भाव उनहत्तर हजार छह सौ साठ रुपए है, सौ ग्राम सोने का भाव छह लाख छियानबे हजार छह सौ रुपए है। दोस्तों देखा जाए तो पिछले सप्ताह दस ग्राम में सात सौ पंद्रह रुपए सोना सस्ता हुआ था। वहीं इस सप्ताह भी सोने व चांदी की कीमतों में गिरावट के साथ सराफा बाजार खुला है। चलिए अब जान लेते हैं आज भारत के कुछ प्रमुख शहरों में सोने के ताजा भाव क्या हैं। मुंबई में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार चार सौ दस रुपए है। दिल्ली में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार पाँच सौ दस रुपए है। चेन्नई में आज एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार चार सौ दस रुपए है। कोलकाता में आज एक तोला सोने का भाव उनहत्तर हजार दो सौ पचास रुपए है। लखनऊ में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार पाँच सौ दस रुपए है। भोपाल में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार चार सौ दस रुपए है। पटना में आज एक तोला सोने का भाव उनहत्तर हजार दो सौ पचास रुपए है। कानपुर में आज एक तोला सोने का भाव उनहत्तर हजार आठ सौ अठासी रुपए है। तो दोस्तों ये थे आपके शहरों के सोने के ताजा भाव। इस भाव पर जीएसटी नहीं लगा है, तीन प्रतिशत जीएसटी अलग से लगेगा। यदि इसमें आपका शहर छूट गया है तो कमेंट बॉक्स में अपने शहर का भाव पूछ सकते हैं।